क्या आप जानते थे कि dandruff की वजह से आपको इचिंग, इरिटेशन के साथ साथ सीवियर Hair Loss, एक्ने और फेस पे पिगमेंटेशन भी हो सकता है? fungal acne तो एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेशन है ही। हाय, मैं हूं doctor Pooja Gupta, MD dermatologist, skin care clinic Bhopal से, और इस video में मैं बात करूंगी कि आखिर dandruff क्यों होता है, उसके क्या क्या रीजंस हैं, कौन से सीज़न में ये बढ़ता है, इसके क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, किस किस बॉडी के किस किस एरिया में ये dandruff अपीयर कर सकता है, इसके साथ साथ और एसोसिएटेड डिसीज़ेस क्या हैं, इसका Treatment क्या है, और इसके साथ अगर आपको fungal acne हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं। मैं इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे हर छोटे शॉर्ट वीडियोस और इन्फॉर्मेटिव टैबलेट्स वगैरह डालती रहती हूँ। सो अगर आपने अभी तक हमें वहाँ सब्सक्राइब नहीं किया है या फॉलो नहीं किया है तो आप ज़रूर कर लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। अगर इसके अलावा भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन या कोई क्वेरी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी कोशिश करेंगे कि हम जितने जल्दी हो सके आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई करें। हमारे स्कैल्प से जो फ्लेकिंग होती है वो दो टाइप की हो सकती है। एक नॉर्मल फ्लेकिंग होती है जिसको हम आम लोग बहुत जल्दी dandruff से कंफ्यूज कर देते हैं। ये जो नॉर्मल फ्लेकिंग होती है ये सफ़ेद सफ़ेद सी होती है, बहुत ड्राई होती है, लूज़ होती है। आप हल्का सा करोगे तो थोड़ा थोड़ा निकलेगा और ये all the year round almost सबको होती है। यूजुअली क्या होता है, अगर आप प्रॉपर रेगुलर शैम्पू कर रहे हैं तो उससे ये झड़ के निकल जाती है। होती क्यों है? क्योंकि आपका स्कैल्प बहुत ड्राई है, अगर आप बिल्कुल भी ऑयलिंग नहीं करते या आप ऐसी कहीं जगह रहते हैं जहाँ पे वेदर बहुत ड्राई है। इसके लिए आप क्या कर सकते, हाँ, और एक एक्सेसिव शैम्पूइंग, अगर आप बहुत ज़्यादा हर दूसरे दिन शैम्पू करें तो उससे भी ये एक्सेसिव फ्लेकिंग हो सकती है। इसका Treatment क्या है? वे ऑयलिंग करिए, कंडीशनिंग करिए और twice a week shampoo is more than enough. इसका स्केलिंग जो होता है उसको dandruff बोलते हैं। dandruff की जो स्केलिंग होती है वो येलोइश होती है, ग्रीजी होती है, चिपकने वाली होती है। अगर आप फिंगर से ऐसे करो तो आपके नेल्स में वो आ जाएगी, आपके कपड़ों पे झड़ के वो स्टिक कर जाती है, तो वो होती है dandruff. उसको आप कीटोकोनाजोल शैम्पू से ट्रीट होता है या प्रॉपर Treatment से ही वो जाता है या रिड्यूस होता है। अक्सर क्या होता है, लोग नॉर्मल फ्लेकिंग और dandruff में कंफ्यूज हो जाते हैं। नॉर्मल फ्लेकिंग का अलग ही मेंटेनेंस है और आप उतना ही कर लीजिए तो बहुत अच्छा हो जाता है, और dandruff का अलग प्रॉपर Treatment होता है जो कि आपको डर्मेटोलॉजिस्ट से लेना चाहिए ताकि आपको लॉन्ग टर्म रिलीफ मिल सके। सर पे dandruff एक बहुत एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, स्पेशली इंडिया जैसे एरिया में जहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। ये ह्यूमिडिटी में और ठंड में यानी कि रेनी सीज़न और विंटर सीज़न में ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। Dandruff होता क्यों है? बेसिकली हम सबके सर पे एक तरह का यीस्ट यानी कि एक फंगल इन्फेक्शन होता है जिसको मेलिसीजिया भी कहते हैं। ये नॉर्मली हर किसी की स्किन पे पाया जाता है, स्पेशली सर के स्कैल्प के एरिया में, फ्रंट चेस्ट पे और बैक वाले एरिया में। जब किसी किसी में ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है या आ, आपको हार्मोन प्रीडिस्पोज्ड यानी कि आपको हार्मोन्स की गड़बड़ी की वजह से, जैसे कि पीसीओडी के पेशेंट्स में या प्यूबेसेंट में या प्यूबर्टी जब आप ट्वेल्व टू फोर्टीन ईयर्स के बाद अचानक से ये बढ़ने लगता है और बहुत सारी स्केलिंग दिखाई देने लगती है। ऐसा बहुत सारे पेशेंट्स में भी होता है कि उनको सर पे dandruff नहीं भी होता, उसके बाद भी उनको dandruff की वजह से जो फेस पे प्रॉब्लम्स या पिगमेंटेशन या स्पॉट्स होते हैं वो हो सकते हैं। मोस्ट कॉमन जो dandruff का साइट है वो ऑफ कोर्स स्कैल्प है, पर इसके अलावा आपके आई लैशेस पे, सॉरी आपके आईब्रोज़ पे, आई लैशेस पे, लोअर आईलिड्स पे, स्पेशली बच्चों में आ, कान के पीछे वाले एरिया में स्केलिंग और रेडनेस बियर्ड और मुस्टैच में हो सकती है। इसके साथ साथ जो एसोसिएटेड सिम्टम्स होते हैं, इचिंग तो एक बहुत बड़ा सिम्टम है। इसके अलावा सफ़ेद सफ़ेद जो बाल फ्लेकी जैसा दिखता है वो वाइट डिपॉजिट तो होता ही है। इसके साथ जो सिम्टम्स हो सकते हैं उसमें इचिंग बहुत कॉमन है, रेडनेस इन सारी जगह पे। इसके अलावा छोटे छोटे, क्योंकि बहुत इचिंग लोग करते हैं तो उसकी वजह से छोटे छोटे पस वाले दाने या पिंपल जैसे दाने आपको सर पे, स्पेशली फोरहेड वाले एरिया पे, हेयर लाइन के पास वाले एरिया पे, नोज़ के अराउंड या टी जोन वाले एरिया पे अपीयर कर सकते हैं। इसके अलावा सेबोरिक डर्मेटाइटिस एक एंटिटी होती है जो बेसिकली dandruff की एलर्जी की वजह से किसी किसी प्री डिस्पोज पेशेंट्स को होती है। तो छोटे बच्चों में जब ये होती है तो उनको वाइट वाइट गाल पे चकत्ते आपने देखे होंगे, वाइट वाइट स्पॉट्स बहुत सारे बच्चों के, उस तरह से हो जाता है। या बड़े लोगों में रेडनेस होने लगती है, इचिंग होने लगती है, यहाँ आईब्रोज़ और आई लैशेस झड़ने लगते हैं, मुस्टैच और बियर्ड वाले एरिया में रेड रेड स्पॉट्स और पस वाले दाने अपीयर करने लगते हैं, कान के पीछे वाले एरिया में इचिंग स्टार्ट हो जाती है और fungal acne होता है। इसके अलावा अगर बहुत सिवियर dandruff है तो आपको Hair Loss एसोसिएटेड होता है। इसके अलावा जो बहुत कम लोग जानते हैं वो ये होता है कि dandruff की वजह से किसी किसी को फेस पे पिगमेंटेशन भी होने लगता है। ये पिगमेंटेशन यूजली नोज़ के अराउंड, कालापन यहाँ पे, लिप्स के अराउंड नीचे या इस एरिया में पेरियोरल जिसको हम बोलते हैं, या पेरी ऑर्बिटल पिगमेंटेशन इस एरिया में भी या इस एरिया में अपीयर करने लगता है। ऐसी बहुत सारी डिजीज़ेज़ हैं जो कि dandruff की तरह अपीयर कर सकती हैं, तो उसको dandruff से डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है। पहला सेबोरिक डर्मेटाइटिस, जो कि मैंने बहुत सारे रेडनेस के सिम्टम्स आपको अभी जस्ट एक्सप्लेन किए। इसके अलावा सोराइसिस, हाँ जी, सोराइसिस भी सर पे इसी तरह अपीयर करता है, उसमें भी रेडनेस और स्केलिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उसको डिटरमाइन और डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है। यानी कि सर के बाल की जड़ का फंगल इन्फेक्शन जो होता है स्पेशली छोटे बच्चों में, उनमें भी जो अपीयरेंस होता है वो dandruff जैसा ही लगता है, पर उसका और dandruff का ट्रीटमेंट एकदम अलग होता है। होम रेमेडीज़ तो बहुत ही कॉमन जो यूज़ की जाती है उसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो लेमन जूस का ही आता है, यानी कि नींबू के रस का। बहुत ही कॉमन है, बहुत सारे लोग नींबू के रस को बाल की जड़ पे या अनियन के रस को बाल की जड़ पे लगा के दस मिनट रख के इसको वॉश ऑफ कर लेते हैं। प्रॉब्लम कोई नहीं है, अच्छी रेमेडी है। मैंने खुद पर्सनली जब मैंने डॉक्टर नहीं बनी थी तब उस वक्त मुझे थोड़ा dandruff लग रहा था तो मैंने ये ट्राई किया हुआ है। बट इसके साथ बस प्रॉब्लम एक ही होती है, ये बाल को बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ड्राई कर देता है, एकदम बहुत ही, स्पेशली जिनके ऑलरेडी ड्राई स्कैल्प है या जिनके ड्राई बाल हैं उनके लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाता है।
मेडिसिन्स में जो over the counter easily available medicine है उसमें सबसे पहला नाम आता है कीटोकोनाजोल शैम्पू का। कीटोकोनाजोल शैम्पू जिंक पायराथियोन के कॉम्बिनेशन में भी अवेलेबल है मार्केट में, और इसको लगाने का बस एक स्पेसिफिक तरीका है कि आपको इसका झाग बना के बाल की जड़ पे लगा कर रखना है। पूरे बाल को लगाने की ज़रूरत नहीं है, वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बाल की जड़ पे ही लगाना है। तो इसके अलावा अगर सिवियरिटी बहुत ज़्यादा होती है तो हम भी कुछ टॉपिकल मेडिसिन्स और ओरल खाने की टैबलेट्स वगैरह भी देते हैं, जिसमें कुछ एंटी फंगल भी होते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है। तो उसका तो यहाँ पे नाम बताने का कोई सेंस नहीं बनता है। अगर आपको ज़रा सा भी हल्की फुल्की dandruff है तो तो ठीक है, क्योंकि वो हार्मोनल है, थोड़ा सा एज के साथ भी रहती है। आपकी जैसे जैसे एज बढ़ेगी dandruff की सिवियरिटी थोड़ी थोड़ी कम होती जाएगी। इसके अलावा आप एक चीज़ और कर सकते हैं, नहाने के पहले पतले वाले कोम से अच्छे से कोम कर दीजिए, तो जितना dandruff है वो पूरा झड़ के निकल जाता, तो दिन भर आपके फेस पर या पीठ पर झड़ता नहीं है या गिरता नहीं है। तो ये एक चीज़ आप खुद से भी कर सकते हैं। पर अगर आपको लगता है कि dandruff से थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ रही है, इचिंग है, दाने हैं, रेडनेस वगैरह आ रही है, पिगमेंटेशन बढ़ रहा है, डॉक्टर को दिखा लीजिए, डर्माटोलॉजिस्ट को दिखाइए, सर्टिफाइड डर्माटोलॉजिस्ट को। घर के आसपास किसी झोला छाप डॉक्टर को नहीं दिखाइएगा, क्योंकि वो सबसे पहले स्टेरॉइड दे देते हैं। डॉक्टर को दिखाइए, वो प्रॉपर ट्रीटमेंट कर देंगे, आपकी प्रॉब्लम वहीं ख़त्म हो जाएगी। आ, बहुत सारे लोगों को इसमें रेकरेंस की प्रॉब्लम होती है, यानी कि आपने dandruff का ट्रीटमेंट कुछ दिन के लिए लिया, अच्छा हो गया, पर उसके बाद फिर रिकर कर गया। The main reason behind is कि आप जो यीस्ट है जो इसको कॉज कर रहा है dandruff को, हम उसे जड़ से नहीं मिटा सकते, क्योंकि वो हम सबकी बॉडी में सिम्बायोटिक रहता है, मतलब वो रहता ही है, तो उसको परमानेंटली हटाना तो कुछ चीज़ें पॉसिबल ही नहीं है। आ, हाँ, पर उसका जो इफ़ेक्ट है या उसकी वजह से जो प्रॉब्लम है उसको ठीक किया जा सकता है। बट अगर रेकरेंस फिर से होता है, आपको फिर से आता है, तो आपको दोबारा ज़रूर डॉक्टर से मिलना चाहिए। डॉक्टर आपकी जो डोजेज़ है या जो मेडिसिन हैं उनकी डोजेज़ को बढ़ा के या आपके अप्रोप्रिएट और रीजंस को फाइंड आउट करके आपकी हेल्प करेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप ओबीस हैं या ओवरवेट हैं तो थोड़ा सा वेट रिड्यूस करने की कोशिश करिए। हार्मोन्स को कंट्रोल करने के लिए एक्सरसाइज वगैरह करिए, क्योंकि हार्मोन्स से इसकी अगर आपका हार्मोनल इम्बैलेंस है या किसी किसी को हार्मोन्स की वजह से बहुत ज़्यादा ऑयलीनेस वगैरह आती है तो उनके केसेस में dandruff और सीवियर हो जाता है। dandruff का जो सबसे बड़ा कॉम्प्लिकेशन है जो आजकल बहुत ही कॉमन हो रहा है, स्पेशली यंग्स में और कोविड की सिचुएशन में जब हम बहुत सारे मास्क वगैरह यूज़ करते हैं, तो उसमें है कि fungal acne. Fungal acne actually होता क्या है, छोटे छोटे महीन महीन दाने जैसे हो जाते हैं आपके फोरहेड पे, साइड्स पे, यहाँ पे, नोज़ के एरिया में, अपर चीक्स के एरिया में और बाल की जड़ पे या बैक पे, फ्रंटल चेस्ट पे और अपर आर्म्स में। आ, ये बहुत हल्के महीन दाने होते हैं, इसमें यूजुअली इन्फेक्शन पस वगैरह नहीं आता है। वो छोटे छोटे बस हल्के खुरदुरे खुरदुरे दाने रहते हैं और वो ऐसे ही ऐसे बने रहते हैं और बढ़ते चले जाते हैं। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। अगर आपके सर पे dandruff है तो एंटी dandruff शैम्पू स्टार्ट कर दीजिए। ऑयल खाना और लगाना बिल्कुल बंद कर दीजिए। Avoid all kinds of oily food. अगर आप मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा लेते हैं उसको भी कट डाउन करिए। तेल वाली चीज़ों को कट डाउन करिए। बाल की जड़ पे या बॉडी पे ऑयलिंग बिल्कुल नहीं करनी है। मॉइस्चराइज़र और कंडीशनर यूज़ करके बालों को स्मूथनेस या कंट्रोल, फ्रिज कंट्रोल कर सकते हैं आप। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो एक्सरसाइज करिए फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए डेली। थोड़ा सा वेट कट डाउन करने की कोशिश करिए। आप जैसे ही वेट और डाइट को कंट्रोल करेंगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि आपका fungal acne कम हो रहा है। आ, सर पर बार बार हाथ नहीं लगाइए। बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है इचिंग करके तुरंत चेहरे को टच कर लेते हैं तो वो सारा इन्फेक्शन ट्रांसफ़र होता है। इसके अलावा दूसरा जो रीज़न है वो पिलो कवर है। तो कोशिश करिए कि हर दो से तीन दिन में अपना पिलो कवर और अपना टॉवल, ये दोनों को आप चेंज कर दीजिए। अगर fungal acne आपको बैक पे या फ्रंट ऑफ चेस्ट पे हो रहा है तो कोशिश करिए कि कॉटन के हल्के ढीले कपड़े पहनिए, सिंथेटिक वाले या मिक्स्ड मटेरियल के कपड़े नहीं पहनिए। जितना ऑक्लूजन रखेंगे यानी कि जितना आप उसको कवर करके रखेंगे वो उतना बढ़ेगा, क्योंकि पसीने से स्वेटिंग से और बढ़ता है। तो ओपन रखिए, ड्राई रखिए और कॉटन के कपड़े ही पहनिएगा। अगर हल्का फुल्का है, बिगनिंग का है, तो आप सैलिसिलिक एसिड या ग्लाइकोलिक एसिड फे-, फोमिंग फेस वॉश या plain face wash regularly once या twice a day regular use कर सकते हैं। स्किन को मॉइस्चराइज़र, मॉइस्चराइज़ करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। अगर एक्सेसिव ऑयली है तो आप स्किप कर दीजिए, पर अगर ड्राई स्किन है तो मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइएगा। इसके अलावा अगर आपको एक आध पस वाले दाने आते हैं तो आप क्लिंडामाइसिन जेल या निकोटिनामाइड जेल आराम से, पर अगर आपको ज़रा सा भी लग रहा है कि इन fungal acne की वजह से आपको पिगमेंटेशन या स्पॉट्स या अनइवन स्किन टोन बहुत लंबी रह रही है तो इनिशियल में ही डॉक्टर को दिखा लीजिए। इनिशियल में आप ट्रीटमेंट ले लेंगे तो ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। जितना ज़्यादा रखेंगे उसके ज़्यादा से ज़्यादा पिगमेंटेशन और कॉम्प्लिकेशंस आपकी बढ़ती जाएंगी। अगर इसके अलावा भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन या कोई क्वेरी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ सकते हैं। मैं और मेरी टीम पूरी कोशिश करेंगे कि हम जितने जल्दी हो सके आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई करें। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाइए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और सब्सक्रिप्शन के साथ एक बेल आइकन भी होगा उसको भी प्रेस करिएगा ताकि आपको हमारे हर नए video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.